अगर तो लेडीज नहीं होती ना मैं दूध उतार देता तब तक तो मैं
भूत पिचास निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। तो दोस्तों इसी के साथ इस नए vlog की मैं स्वागत करता हूं। आप सब अच्छे होंगे आशा उम्मीद करता हूं मैं। हम सब निकल चुके हैं mehandipur balaji के लिए और ये हमारी सरकारी बस है जिससे हम जा रहे हैं। और इस ट्रिप के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कम से कम बजट में कैसे mehandipur balaji पहुंच सके। जैसे आप जयपुर आते हैं अगर, तो जयपुर में बस स्टैंड है सिंधी कैंप, आप कहीं से भी आते हैं तो पूछ सकते हैं। सिंधी कैंप बस स्टैंड पे आपको ऐसी लाल रंग की बस मिलेगी जो जो ऑलमोस्ट यूपी जाती है जो, तो इससे जाते हैं एक सौ बत्तीस रुपया पर हेड चार्ज लगता है इसके अंदर, जो आपको आराम से लेके जा सकती है। अच्छा, इसके अलावा अगर कोई रेलवे स्टेशन से जाना चाहता है तो अगर कोई जयपुर से बाहर से Vlog देख रहा है या राजस्थान से बाहर से इस Vlog को देख रहा है तो उनको करना क्या है, वो डायरेक्टली आ सकते हैं bandikui railway station. वहाँ से छत्तीस किलोमीटर का डिस्टेंस पड़ता है। एक जीप मिलेगी, वो मैं आपको आगे बताऊँगा कि कैसे लेकर के आएंगे, आप Vlog में बने रहिएगा तो आप बहुत आराम से पहुंच सकते हैं। अब हम यहाँ से अब तैयारी कर रहे हैं और निकलेंगे mehandipur balaji के लिए। इस वीडियो में आपको मैं ये इन्फॉर्मेशन बताऊंगा कि आपको क्या-क्या सावधानियाँ रखनी है mehandipur balaji जाने से पहले। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा और स्किप बिल्कुल मत करिएगा। पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों, यहाँ से अब हमारे बस तो निकल चुकी है। कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ अभी। नॉर्मली कोई सोचता हो कि भाई हमको कब बसें मिलेंगी, क्योंकि देखो हमेशा रेलवे से सफ़र करना हमारे लिए इजी नहीं होता है। बस आपको एनी टाइम हर घंटे घंटे पे सिंधी कैंप से मिलती रहेंगी, सिंधी के बस स्टैंड से, और वहाँ से आप बहुत आराम से ट्रेवल करके निकल सकते हो। जैसा कि आपने इन दोनों को देखा है, मतलब बस जयपुर से खुली भी नहीं है भाई, पर इनको नींद आ गई है और ये सोने लग गए हैं। तो खैर कोई नहीं, हम आगे चलते हैं अपनी बातों को कंटिन्यू करते हुए। देखिए, विथ फैमिली अगर आप जाते हैं तो बहुत कम, मतलब एक सौ बत्तीस रुपये में आप जा रहे हैं, ये बहुत कम है। हाँ, बातों का जो ध्यान रखना है वो मैं आगे बताऊंगा आपको कि क्या और कैसे चीज़ें करेंगे। बस ये करिएगा, सुबह घर से नहा धो करके निकले, क्योंकि आपको पता है कि वहाँ पे ज़्यादातर पितृ आ, मतलब भूत पिशाच इन सब चीज़ों को छुटकारा पाने के लिए, कोई प्रॉब्लम्स के लिए और कुछ ऐसी बीमारियों को भी हम दूर करने के लिए वहाँ पे जाते हैं, जो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँगा। तो अब हम पहुँच चुके हैं mehandipur balaji के अंदर और मैं आपको एक सच बताऊँ मैं आपको दोस्तों, आप इस वीडियो को आगे देखोगे ना तो आपको ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी जो आप सोच नहीं सकते हो, शायद आपको आज से पहले किसी ने बताई भी नहीं होगी। तो हम mehandipur balaji पहुँचे थे। ये जो जीप है ना, सेम ऐसी जीप आपको जब आप bandikui railway station पहुँचोगे ना वहाँ से मिलेगी और आपको बहुत लो चार्जेस के अंदर। ये है ना, मतलब देखो सीज़न के हिसाब से चेंज करते रहते हैं, जैसे सैटरडे संडे हो गया तो इनकी रेट थोड़ी ऊपर नीचे होती है, तो आप आके पता कर सकते हो। ये जीप आपको आराम से, आप जब राजस्थान के बाहर से आ रहे हो तो आराम से आपको ये जीप लेके आ जाएगी mehandipur balaji के यहाँ पे, ठीक है ना। आप बार्गेनिंग वगैरह करके देख लेना, वो भी ये कर लेते हैं। आज सैटरडे का दिन था और इस सैटरडे के दिन के कारण यहाँ पे क्राउड बहुत ज़्यादा था। मैं एक बार और भी पहले आ चुका हूँ, पर दोस्तों सच बताऊँ इतना क्राउड मैंने नहीं देखा जितना है। और अभी तो कुछ नहीं है, आप आगे देखना कि इसमें और क्या क्या होता है इस वीडियोज़ के अंदर, जो आप मतलब आप इमेजिन नहीं कर सकते। मैंने वो वो चीज़ें देखी है यहाँ के अंदर। मैं बस इतना कहूँगा आपको आप सब आते हैं, ख़ास तौर से अपने सामान का, अपने परिवार का और बच्चों का, ख़ास तौर से बच-, जो छोटे बच्चे हैं उनका ध्यान रखो, क्योंकि ऐसे ही क्राउड में अनहोनी ऐसी चीज़ें हो जाती है जो हम नहीं इमेजिन कर सकते हैं। तो ये लमसम जो आप ये लाइन देख रहे हैं ना, ये मैं चलते चलते दो किलोमीटर तक गया था। मैं आप सबको इतना बोलूँगा कि देखो सैटरडे को या आ, मंगलवार को, ये दोनों दिन में अगर आप आते हो तो कोशिश करो, कोशिश करो मॉर्निंग में जल्दी पहुंचने की। जल्दी पहुंचोगे तो क्राउड से बच जाओगे और जल्दी ही दर्शन हो जाएंगे। ना तो जो लाइन देख रहे हो ना आप, ये लाइन दो दो तीन तीन किलोमीटर से भी ज़्यादा लंबी लग जाती है और फिर धूप में बच्चों को लेके बहुत परेशानी झेलनी पड़ती है। तो मैं ये चाहूँगा भाई देखो मेरे को जो एक्सपीरियंस हुआ मैं चाहूँगा आप सबको अच्छा एक्सपीरियंस हो, तो आप थोड़ा इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मॉर्निंग में तीन चार बजे तक आप आ सकते हैं। यहाँ पर रहने की पूरी व्यवस्था है, बहुत सस्ते सस्ते दाम पे दो सौ तीन सौ चार सौ रुपये के अंदर आपको लॉज और होटल्स और धर्मशालाएँ मिल जाएगी। धर्मशाला में तो खैर कुछ लगता ही नहीं है, तो आप बहुत आराम से आकर के यहाँ पे चीज़ें मैनेज कर सकते हो, कोई ज़्यादा खर्चा नहीं लगता है। आप हज़ार दो हज़ार के अंदर पूरी फैमिली के साथ में आराम से mehandipur Balaji आकर के जा सकते हैं। अभी आपने देखा होगा थोड़ी देर पहले कि हमारे साथ में सिमरन जी है, तो अब इन्होंने क्या करा, इन्हों ये पूरे रास्ते में से बैठते बैठते गई हैं क्योंकि मॉर्निंग का टाइम था और क्राउड में खड़ा भी रहना था। यहाँ पे कुछ सीन हो गया था बहुत बुरा, वो आप एक बार देखो।
अगर तो लेडीज नहीं होती ना, मैं दूध उतार देता अब तक तो मैं बता रहा हूँ मैं।
तो दोस्तों खैर ये जो इस चीज़ के बारे में अपन आगे बात करेंगे, जो आपने अभी वीडियो देखा है, हम चल चुके हैं अंदर और यहाँ पे ना mehandipur Balaji में बहुत चीज़ें बदल चुकी है। पहले जो हम आते थे तो पुराना रास्ता था, पुरानी जगह थी, अभी पूरा रिकंस्ट्रक्ट कर दिया है, पूरी चीज़ों को रीडिज़ाइन किया गया है, दोबारा से बनाया गया है, तो बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब आने जाने की फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी कर दी है, क्राउड्स उतनी है नहीं और कितना भी क्राउड आता है उसको मेंटेन कर सकते हैं अभी यहाँ पे। तो अब खैर वो प्रॉब्लम नहीं है। अंदर मंदिर में बहुत सारी चीज़ें बना दी है। अंदर अगर आप देख रहे होंगे तो अंदर के मंदिर को भी इन्होंने कुछ कुछ हिस्सों को तोड़ करके दोबारा से बनाया। और आपको मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा दोस्तों, ये मंदिर जो mehandipur Balaji है ना, ये मंदिर आज से हज़ार साल पहले बनाया गया था। तो मित्रों आप भी बालाजी महाराज का आराम से दर्शन करिए और दर्शन करके सुकूनपूर्वक आप सबकी भी मनोकामना भगवान पूरा करें। ये जो आप मिठाइयों का ढेर देख रहे हो, ये इसके लिए यहाँ पे डाल दी जाती है क्योंकि बोला जाता है कि यहाँ का प्रसाद यहीं खा के जाना है, आप लेके नहीं जा सकते। तो जो लोग लिमिट से थोड़ा ऊपर प्रसाद लेके आते हैं वो यहाँ रख देते हैं, तो यहाँ पे बंदर वगैरह होते हैं वो भोजन कर लेते हैं, प्रसाद को ग्रहण कर लेते हैं।
भैया ये क्यों बांटते हैं?
ये कुछ श्रद्धालु।
क्यों बांटते हैं अपन? हाँ।
जो जिसकी मनोकामना पूरी हो जाती है वो यहाँ आके दोबारा भंडारा करता है।
हाँ। अच्छा।
और जिसकी जैसी श्रद्धा वैसे वो, वो करता है।
ठीक है ठीक है।
भंडारा जो है ये बालाजी की कृपा है।
जी।
हम पहली बार आए तो मेरी मनोकामना पूरी हुई, अब दोबारा आया लखनऊ से।
कहाँ से आए हो आप? कहाँ से आए हो? लखनऊ से आए हो? चलो अच्छा है।
तो भंडारे का प्रसाद ग्रहण करके हम भी अंजनी माता के मंदिर की तरफ में निकल चले, कदमों को धीरे धीरे आगे बढ़ाते हुए कि जल्दी से जल्दी हम अंजनी माता मंदिर पहुँचे और वहाँ पे जाके दर्शन कर करके आए। बीच में ऐसे स्टॉल्स मिलते हैं जहाँ से आप अपने प्रसाद वगैरह चाहें तो लेके जा सकते हैं, नहीं तो ऊपर भी मिलता है, वहाँ पे भी ले सकते हैं। अभी जो ये आप व्यू देख रहे हो, अभी थोड़ा नीचे से, अभी आप वीडियो में बने रहो, मैं आपको आगे से दिखाऊंगा। धीरे धीरे ये लोग भी पीछे पीछे हमारे आ रहे हैं और हम दोनों इनसे थोड़ा तेज़ हैं, आगे चल रहे हैं।
किसी की नहीं होती। मन में श्रद्धा होनी चाहिए, सब कुछ हो जाता।
एक चीज़ और मैं आप सबको कहना चाहूँगा मित्रों, जब आप दर्शन करने के लिए आते हो तो बीच में ऐसे है ना छोटे छोटे मंदिर बना करके लोगों ने रखा रखा है, जैसे आप ये सब देख रहे हैं, जो फोर्स करते हैं आपको, आप माथा टेको, यहाँ पे कुछ पैसे दे करके जाओ, तो ये आपकी श्रद्धा पर डिपेंड करता है। ऐसा बिल्कुल मत समझिएगा कि नहीं हम यहाँ पे पैसा नहीं देकर जाएंगे तो हमारी मुराद पूरी नहीं होगी, ऐसा बिल्कुल
आप अंजनी माता मंदिर में जा रहे हैं।
जो आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेगा। आप वहाँ जाइए, वहाँ माथा टेकिए और वहाँ जो भी दान पुण्य जो भी आपको मन्नत है आपको करना है वहाँ करके आइए। ज़रूरी नहीं है कि हर जगह करना है। अभी मैंने जैसे आपको बोला था कि और ऊंचाई से व्यू दिखाऊंगा मैं, तो ये थोड़ा ऊंचाई पे आया था तो मैंने सोचा व्यू, अब ये देखो व्यू कितना अच्छा लग रहा है, बाबा जी का धाम, मतलब लगता है कि हाँ। और मूर्ति तो इसमें और भी अच्छी लग रही है। ये बीच में एक काली माता जी का मंदिर आया था जहाँ पे हमने दर्शन किया और अपने कदमों को ना रोकते हुए हम यहाँ से और आगे के लिए निकल चुके। मैं बहुत एक्साइटेड था।
अंजनी माता का मंदिर देखने के लिए कदम अपने आप ही नहीं रुक रहे थे, आगे की तरफ बढ़ते जा रहे थे और हम यहाँ से फटाफट दर्शन करके आगे की ओर निकल चुके।
मैंने आज से पहले नॉर्मली ये मैं ऐसा मंदिर नहीं देखा था, तो मेरे कदम रुक ही नहीं रहे थे। मैं सोच रहा था कि जल्द से जल्द वहाँ पहुँचूँ और पहुँच करके वहाँ दर्शन करूँ। बीच बीच में काफ़ी मंदिर ऐसे आते रहे, उनका जयकारा करते हुए मैं और मेरा पूरा परिवार हम आगे की तरफ बढ़ते रहे और बीच में बिना रुके जो भी चीज़ें रास्ते में आई उनको देखते हुए हम बस यही प्रण लेके बैठे थे कि जल्द से जल्द हम मंदिर पे पहुँचे और दर्शन करें। यहाँ पे आप फ़ोटो सेशन वगैरह भी करवा सकते हैं, अगर आपके मन चाहे कि भैया राजस्थान का कुछ यादें लेके जानी है तो लेके जा सकते हैं। और यहाँ पे हमारी यहाँ पे हमारी यात्रा ऑलमोस्ट पूरी होती हुई अंजनी माता के मंदिर में पहुँच गए यहाँ पे। और सच बताऊँ, एक बहुत ही सुखद आनंद यहाँ पे प्राप्त हुआ। मन किया जैसे माँ की गोद में बैठे होते हैं, बिल्कुल वैसे ही बैठे हुए थे और यहाँ से उठने का मन ही नहीं कर रहा था। अगर आपको सच बताएं तो अगर आप आते हो बालाजी के तो ज़्यादा नहीं है, एक डेढ़ किलोमीटर की चढ़ाई है और वो बहुत आराम से वृद्ध से वृद्ध व्यक्ति भी कर सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा हमारे साथ में मम्मी जी थी जो मेरी सास हैं, तो वो भी बहुत आराम से चल के आ गई थी। तो आप आ सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे काली माता का भी मंदिर है जो आपने देखा है, और भैरव जी का भी मंदिर है, वो मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगा, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। और वहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें मैंने देखी जो आप मतलब आपको मैं क्या बताऊं। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर भैरव जी के मंदिर पे जाते हो तो कोई भी खाने पीने का वस्तु आप अपने हाथों में ना रखें, नहीं तो आप जैसे देख रहे हैं यहाँ पे बंदर बहुत ज़्यादा है, तो क्या करेंगे, चीज़ या तो चीज़ें छीन लेंगे या फिर बच्चों के हाथ में रहेंगे तो क्या पता उनको कोई चोट या हानि पहुँचा दें, क्योंकि वो जानवर है, उनको नहीं पता है। तो कम से कम हम अपना ध्यान रखें, हम चीज़ों को सोच करके चलें कि हाँ क्या और कैसे करना है और कैसे इन चीज़ों से सुरक्षित बच करके जाना है, तो ये ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। बीच बीच में काफ़ी ऐसे स्टॉल्स आती रहती हैं, तो आपका मन करता है तो कुछ खरीद के खा सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्ज़ी पे डिपेंड करता है। एक मैं एक कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ इसके अंदर जो आप ध्यान से याद रखिएगा। हर जगह पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, आपका मर्ज़ी पे डिपेंड करता है कि आपका कहाँ पर श्रद्धा है वहाँ पे आप दान करिएगा, ठीक है। जैसे मंदिर है वो भी फ़ोटो सेशन वगैरह कराना है तो उसकी चीज़ें बहुत सारी यहाँ पे अवेलेबल है, आप कर सकते हैं। आगे एक अंगूठी वाले भाई साहब बीच में आएंगे, जैसे आप ये देख पा रहे हैं, तो इन्होंने खैर मुझे रिकॉर्डिंग नहीं करने दी। आप ऐसे लोगों से थोड़ा सावधान रहें और अपने विवेक का इस्तेमाल करें, इन चीज़ों का आप ध्यान से समझ के चलिएगा।
बीच बीच के अंदर बहुत बड़े बड़े और अच्छे अच्छे मंदिर आते हैं जहाँ पे आप अपने प्राचीन सभ्यता को भी देख सकते हैं और अपने मन की इच्छाओं को, अगर कोई मुराद है तो आप उनको भी पूरा कर सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ से आगे बढ़ते हुए मैं कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ। आप यहाँ से मिठाई खरीद के घर नहीं लेके जा सकते हैं, आप खाइए पीजिए, मिठाई को यहीं छोड़ के जाइए, नहीं खा सकते तो घर मत ले जाइए। कभी भी इत्र लगा करके मत आइएगा, क्योंकि देखिए कहावत है कि जैसे कि एक अच्छी एनर्जी होती है वैसे ही बुरी एनर्जी भी होती है, और अगर आत्माएं हैं, ठीक है, अच्छी आत्मा है तो बुरी आत्माएं भी होती हैं और वो धरती पे विकास करती है, यहीं पे रहती हैं। तो इन चीज़ों का आप ख़ास तौर से ध्यान रखिएगा। आप कुछ भी चीज़ ऐसी जो यहाँ से खाने पीने की वस्तु है अपने घर तक लेकर के ना जाए, और इत्र, डियो, सेंट वगैरह ना लगा कर के आए, क्योंकि नॉर्मली चीज़ें भाई कोई भी प्रेत आत्मा ऐसे कुछ होती है तो आप सबके ऊपर ना कुछ हो जाए, तो इसका ध्यान रखिए। यहाँ पे आकर के साइंस भी मतलब कई ऐसे हैं, जैसा मैंने आपको वीडियो में बोला, पहले भी बोला था, यहाँ पे कई लोग अपना पागलपन का इलाज करवाते हैं आकर के, ठीक है। उसके बाद में उनको बॉडी में कोई और प्रॉब्लम हो, जैसे कि मान लेते हैं किसी को लकवा, टीबी जैसी और पागलपन, ऐसी बीमारियों का भी यहाँ पे इलाज होता है, जहाँ पे साइंस आकर के बोल देता है कि इनका इलाज नहीं हो पाएगा। तो बाबा जी के दरबार में, वीर हनुमान जी के दरबार में आकर के उनका बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे इलाज हमने होते हुए देखा है। तो अगर कोई ऐसी समस्या है तो आप नाम से यहाँ पे आइए और आकर के यहाँ पे बाकायदे अपना इलाज वगैरह करवा सकते हैं।
दोस्तों भैरव जी महाराज का दर्शन करने के लिए गया था, वहाँ पे कैमरा अलाउ नहीं था और ऐसे दृश्य में देख करके आया हूँ ना कि मेरा दिमाग बिल्कुल सुन्न हो गया है। बस हाँ ये है, भगवान उन सबको ठीक करे, वो सब खुश रहे।
और नॉर्मली इनका फिर से शॉपिंग शुरू हो गई यहाँ पे आने के बाद में। भाई बहुत मुश्किल होता है अगर परिवार के साथ आप चलो। आ, अच्छा एक चीज़ और, यहाँ पे आप आते हो ना तो बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी अच्छी जगह है। आप ये हनुमान जी के मंदिर देख रहे हो, यहाँ पे एक अलग से एक मंदिर बनाया गया है जिसके अंदर आप बच्चों को लेके जाओगे तो बाल रूप से लेकर के हनुमान जी की क्या क्या हुई थी, पूरे एक रामलीला का छोटा सा हिस्सा बना करके यहाँ रखा गया है। तो आप आकर के यहाँ देख सकते हो। अभी मैं आपको आगे वीडियो में दिखा दूंगा। यहाँ पे जैसे ये आप ये रावण का ये देख रहे हो ना, राक्षस का मुँह जैसा है, ये आपको जो नज़र आ रहा है, तो इस मुंह से ही अंदर जाते हैं और इस पूरे के अंदर अंदर घूम करके यहाँ से आप घुसेंगे और ऐसे घूमते हुए घूमते हुए घूमते हुए आकर के यहाँ से एग्जिट है, यहाँ से बाहर निकल जाएंगे। तो इसके अंदर पूरा दिखाया गया है कि कैसे कैसे राम जी ने किया था, कैसे उनकी यात्रा हुई थी, हनुमान जी का कहाँ कहाँ उन्होंने सहयोग, हनुमान जी का सहयोग लिया, ये सब कुछ इसमें दिखाया जाता है। तो एक बहुत अच्छी याद भी बनती है। तो आप आते हैं तो थोड़ा समय निकाल कर यहाँ पे भी ज़रूर आइएगा, कोई टिकट का चार्ज नहीं लगता, आप आकर के आराम से देख सकते हैं। इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं है, तो खैर अब इसके हम पूरा अंदर दर्शन कर लेते हैं। आपको देखना है तो आपको आकर के देखना होगा। अब मैं मिलूँगा अब मैं मिलूँगा इस गुफा से निकलने के बाद में। ऑलमोस्ट हम पूरे दिन बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे घूमे फिरे। आप सबको इनसे मैं यही उम्मीद करता हूँ आप सब अपने परिवार के साथ में आए और यहाँ से घूम करके जाएँ। आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं कि आप पहले यहाँ पर दर्शन करके जा चुके हैं तो आपकी कौन सी ऐसी मुराद है जो पूरी हुई। हमारा दूसरी बार है, हम उम्मीद करते हैं हम हर, हर बार यहाँ पे आ पाएँ और अपनी जो भी छोटी बड़ी मुरादें हैं वो पूरी कर पाएँ। प्रेम से बोलिए हनुमान जी की जय। यहाँ ये हमारी यात्रा सफल होती है, पूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट Vlog में। नमस्कार।